हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं, अपना अपना ध्यान रख रहे हैं, अपनी अपनी विशेष को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आप सभी को haritalika teej व्रत की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो आज की वीडियो hartalika teej व्रत के ऊपर ही है। किसे करना चाहिए, किसे नहीं करना चाहिए, क्या चढ़ाना चाहिए, क्या नहीं चढ़ाना चाहिए, आ, कुमारी लड़कियां कर सकती हैं कि नहीं, अगर करें तो कितने देर तक करें, क्या खाएं क्या ना खाएं, निर्जला रहें, सब कुछ डिटेल में जाने वाले हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इन तक बने रहिएगा। एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। इस चैनल पर मिलते हैं आपको लॉ ऑफ अट्रैक्शन टेक्निक के video, angel number meaning, butterfly meaning, feather meaning, बहुत सारे पावरफुल मंत्रों की चैंटिंग, मेडिटेशन एंड बहुत सारे रिचुअल जिससे आप अपनी लाइफ की हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, बड़ी से बड़ी विश को मैनिफेस्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो के बाद जाके चेकआउट ज़रूर से कीजिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले जानेंगे कि सुहागन औरतों को क्या-क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो आपको फास्टिंग रखनी ही रखनी है और निर्जला रखनी है। आपको शाम के टाइम पूजा करना होता है। अब आपके यहाँ जिस तरह से इस पूजा को किया जाता होगा वैसे ही आप करोगे। अगर विधिवत करना चाहते हो तो मंडप बनाया जाता है, केले का पत्ता ज़रूर से यूज़ किया जाता है। एंड तीज के दिन सबसे ख़ास चीज़ होती है कि जो शिवलिंग, जो पार्थिक आप बना रहे हैं, अपने हाथों से बनाएं। शिवलिंग, गणेश जी की मूर्ति आपको जैसा बनाना आता हो वैसा बनाएं, बट अपने हाथों से बनाएं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। माता पार्वती ने अपने हाथों से ही बनाया था। हम माता पार्वती जैसा सब कुछ तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप शिवलिंग तीज के दिन अपने हाथों से ही बनाएं। तो ये सारी तैयारी करने के बाद आपने मंडप वगैरह बना लिया, वहाँ पे थोड़ा चंदन लगा दे नीचे जहाँ भी आप शिव जी की शिवलिंग को रख रहे हैं, गणेश जी को रख रहे हैं, माता पार्वती को रख रहे हैं। एंड वहाँ खुशबूदार चीज़ें रखें जैसे पुष्प, इत्र का छिड़काव कर सकते हैं। और जो लोग किसी भी प्रॉब्लम की वजह से शिवलिंग नहीं बना सकते वो उनके तस्वीर की पूजा कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, जितना भी श्रृंगार का सामान होता है जैसे चूड़ी, बिंदी, नेल पेंट, आलता, मेहंदी, जितना आप चढ़ा सके ज़्यादा से ज़्यादा सुहाग का सामान आपको चढ़ाना होता है। इसके अलावा एक वस्त्र आप ज़रूर चढ़ाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास नहीं है तो आप साड़ी ही चढ़ाओगे, आप छोटा सा कपड़ा का टुकड़ा चढ़ा सकते हो, मतलब छोटा सा क्लॉथ होना चाहिए, उतना भी चढ़ा दोगे इनफ है। कलर रेड या येलो होना चाहिए, मतलब लाल या पीला ही चढ़ाओ। ब्लैक कलर का किसी भी तरह से यूज़ नहीं करना होता है, ना पहनना होता है ना चढ़ाना होता है, कुछ भी नहीं। ब्लैक कलर बिल्कुल अवॉइड किया जाता है तीज व्रत में। और हमेशा स्नान के बाद सबसे पहले सूर्यदेव को ही जल दें। तो जब भी आप शाम के टाइम स्नान करते हैं, अगर आपकी मर्ज़ी है तो आप सुबह में भी स्नान करके और जल दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप शाम के टाइम जब नहाएं तो इतने टाइम में नहाएं कि सूर्यदेव दिखें और आप उन्हें जल दे पाएँ। इसके बाद आपने पूजा संपन्न कर लिया। आप चाहें तो कथा सुन सकते हैं, अगर आपके यहाँ सुना जाता हो तो, नहीं सुना जाता हो तो सिंपली आप पूजा करें, नारियल वगैरह चढ़ा दें, जो भी फल चढ़ा सकते हैं। बट आपको फल सीजनली ही चढ़ाना है, ऐसा नहीं है कि कोई सा भी फल उठा के आप चढ़ा दो। इस सीज़न का जो फल है वो सारे फल आप चढ़ा सकते हो। नारियल ज़रूर से रखना चाहिए किसी भी पूजा या व्रत में, है ना। आप जितना भी भजन जानते हो, आरती जानते हो शिव जी की, माता पार्वती की, उसे गाना चाहिए। अब बात कर ले कि कुंवारी लड़कियां कैसे इस व्रत को करें। कर सकती हैं, डेफिनेटली कर सकती हैं, लेकिन सबसे पहले ये जानना चाहिए कि आप किसके लिए कर रहे हो। अगर आप उस पर्सन को जानते हो उसके लिए कर रहे हो, या फिर जानते ही नहीं हो, बस आप चाहते हो कि जो भी आपका सोलमेट मिले या पार्टनर मिले वो ट्रू हो, अच्छा हो, लवेलेबल हो, आपका ख्याल रखे, इसलिए कर रहे हो तो भी आप कर सकते हो। लेकिन आपका तरीका अलग होगा। जैसे सुहागन औरतें हैं तो वो अलग तरीके से कर रही हैं, आप अलग तरीके से करोगे। हाँ, एक चीज़ें सेम होंगी कि कपड़े आपको नए ही पहनने होते हैं, बिल्कुल कोरे, पहले से आपने पहना हुआ है वो कपड़ा यूज़ नहीं करना है। जीन्स नहीं पहनना है, स्कर्ट नहीं पहनना है, फ्रॉक नहीं पहनना है। आप सूट पहन सकते हो या साड़ी पहन सकते हो, ज़्यादा बेटर रहेगा। आप शादी नहीं हुई तो सूट ही पहन लो, बट जीन्स वगैरह पूरी तरह से अवॉइड करना है अगर इस व्रत को आप दिल से कर रहे हो तो। अदरवाइज़ किसी भी चीज़ का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। अब आपको मॉर्निंग में स्नान करना है। आप उठते हो, वॉशरूम जाओ, दातुन से अपना फ्रेश करना होता है माउथ, ब्रश यूज नहीं करना होता है। और दोनों ही लोगों को, जो सुहागन है उन्हें भी और जिनकी शादी नहीं हुई है, unmarried है, उन्हें भी दातुन का यूज़ करें, जो लकड़ी का होता है, आम का लकड़ी हो सकता है, या फिर जिस चीज़ का दातुन मिल रहा हो उससे आप अपना माउथ क्लीन कर सकते हो। इसके बाद आपको स्नान करना है। स्नान करने के बाद तुरंत से ही आपको पूजा कर लेनी है। ये कुंवारी लड़कियों के लिए है। अगर आप सूर्योदय से पहले कर लेती हैं तो बहुत अच्छा, आपको पूरा पूरा बेनिफिट्स मिलेगा, पूरा पूरा फल मिलेगा जिस चीज़ के लिए आप कर रही हैं। और जिस चीज़ के लिए क्या, ये सिर्फ पार्टनर के लिए ही होता है। तो आपने पूजा कर ली, शिवलिंग की पूजा कर ली। सबसे पहले तो इस सूर्यदेव को जल ज़रूर से दीजिएगा। उसके बाद आपको शिव परिवार की पूजा करनी है, पूरी फैमिली की, गणेश जी की, शिव जी की, माता पार्वती की, कार्तिकेय जी, नंदी जी, सबकी पूजा करनी है। एंड आप उसी समय कथा सुन सकते हो या फिर शाम के टाइम बाकी औरतों के साथ कथा सुन सकते हो, नहीं भी सुनो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मॉर्निंग की पूजा करने के बाद आप जूस पी सकते हो, शरबत पी सकते हो, चाय पी सकते हो, पानी पी सकते हो। शाम के टाइम जब चांद निकल जाए तो चांद को अर्घ दे के उसके बाद आप कोई भी फ्रूट्स खा सकते हैं।
एंड उसके बाद जैसे बाकी औरतें सुबह मॉर्निंग में अपना फास्टिंग तोड़ती हैं, जो भी आपके यहाँ खाने का रिवाज़ होगा, जैसे बहुत लोगों के यहाँ सत्तू खाने का रिवाज़ होता है, बहुत लोगों के यहाँ खोआ का मिठाई, बहुत लोगों के यहाँ गुजिया, आपके यहाँ जो जिस तरह से फास्टिंग तोड़ी जाती है उसी तरह से आप तोड़ें। और बस हो गई आपकी फास्टिंग। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पर प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का ध्यान रखिए, खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, हेल्दी रहिए, मुस्कुराते रहिए। एंड मेरी इंस्टा आईडी है sky wings triple two, वहाँ आप फॉलो करके और मेरे साथ ट्वेंटी फोर आवर्स कनेक्टेड रह सकते हो। तो bye bye and take care, God bless you and thanks for watching, love you all.